बोपाल से बड़ी खबर आपको बता दें बोपाल से इस वक्त की बड़ी खबर है जहां बीजेपी नेता प्रितम लोधी ने माफी मांगी है वीडी शर्मा के घर पहुंच कर माफी मांगी है बड़ी खबर बोपाल से आपको बता दें बीजेपी नेता प्रितम लोधी ने अपने बयान पर माफी मांग ली है बीजेपी के प्रतेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के खर पहुंच ये प्रितम लोधी और उसे माफी मांग ली ये वीडियो तब कहे जब शीपूरी में कायजुन के दोरान एक सभग उसमभोधित कर रह बीजेपी नेता प्रितम लोधी और इस वक्त उन्हें ब्रामुनों के बारे में एक टिपणी कर दी थी और इस खबर पर ज्यादा जानकरी के साथ हमारे विशेश संबाद्दाता अनुराग मालवी जुड़ चुके हैं अनुराग बीजेपी नेता प्रितम लोधी ने में लुड़ा है को सिर्ने आपь ने थी चुके घ्रितम लोगों को भी प्रहां मने लेपिश नें पर बिद्या ने मेया बेजमाजने टेय को थी जिख्या है इस पराइं में अपने त्या काहत क्या लिखा है जो कि विडिशावाज лучше को दिए आपि अज़ियास में आधे मेदिया के साभी नावाचिक घूल हो गई असा डुट मेरी ब्रोधी पस्टे मेरे ज्यानों के सब्सक्राइब प्रण वना दिया है उसे ब्रहमाच समाच को निशिट विशेडर होगी आपको लगता इसे पार्टी को भी नुक्तान होगा बोलते से में आपको ऐसा में तो नी हूँ का तो स्वीटी दिस्येदी आप सिखो गए फुर। पर दोड़ी नजर आई हैं यहां पर तलब करने के बाद में यह शुरू एक्जम बदल गया है बहुत शुक्रिया अनुराग आपका हमसे जुड़ने के लिए और प्रितम लोधी की बाद इस मंच तक पहुचाने के लिए तो प्रितम लोधी हमारे विशे इस समवादाता अनुराग मालवी से बात शुरूत कर रहे थे और आपको बता दे वीडी शर्मा के घर पहुंचे प्रितम लोधी और अपने बयान पर माफी उन्होंने मांग ली है और इसी के साथ खबर दो पहर में फिलाल इतना ही दीजिए इजाज़त नमस्कार